कि अधिए पारिस हो रही है लेकिन हम लोग फिर भी आपे गुमने के मूर्चे आए तो भूमके ही जाएंगे अभी देखिए अभी भी बारिस हो रही है और अभी मापको दिखाते हैं आप एपने दोस्तों को साथ हम आए मिलवाई है और यह लोगर विम फुर फूर फूर फ्लानिंग के साथ आएंगी जाये हैं और यह दोनों मेरे दोस्त ने जो मेरे साथ घूमने आएं आर देखिये अब आपको पीछे का पूरा विव दिखा रहे है। और यह है सावरमते रिवर्प्रेंट अर इंबो देखिए और वहां पर भी आपको पूरा वीडियो दिखाएंगे और अभी देखिए आपर बारीश हो रही है अभी थोड़ी बारीश दीमे हुई है इसलिए हम थोड़ा बाकी आपर बहुत तेज जोरू की बारीश हुई है जब हम दीरे दीरे जा रहे हैं अटल बिरीश के तरह और अभी बारीश हो रही है और कोई बात नहीं है अभी घूमने का मूर से आया है तो घूमेंगे और यह देख लीजिए हम उपड़े दोस्तों के साथ गूम रहे है और बारीश है बारीश के फूने चस्मे पर आपको द में से एक मानी जाती है और अभी देखिए न चारो तरफ बारीश हो रही है कापी तेज प्रिजती से इसलिए इसका जलस्तर भी कापी बड़ा बड़ा नगर आ रहा है और कापी फूप्तुरस लग रही है इस समय और ऐसा लग रहा है कि हम पूरी तरह के से बीग जाएंग और देखिए आप अभी के टाइम के में बात करूं तो यार बहुत जारा साफ सपाई मुझे तो कम से कम नजन नहीं आ रही है क्योंकि हम लोग गंती नगर रिवर्फेंट जो लखनों में पढ़ता है वहां भी भूम चुके है और मंभी में भी आप जाते हो दर भी हम भू से बना हुआ है इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी से शेर करना जाता हूं यह तीन सो मीटर लंबा और करीब 10 से 14 मीटर चौड़ा है और जिसे बनाने में कुल लाज़त करीब 74 क्रोन आई है और इसका जो निर्मार किया है वो P&R इंसा प्रोजेक्ट लिम्टे ड में लेते हैं जिसका दाम स्टीथ हुपे है और हमने एक ले लिया है और अपके लिए आगे की तरफ हम प्रह्षान करते हैं और यह देखिए यहां पर जोरो की बारिश हुई है इसलिए चारो तरफ पानी पानी नजर आ रहा है आप लोगों को और यह जो व्रिज है उसको पतंग के आतार में बनाया गया उपर की जरफ क्योंकि यह जो पतंग महस्ते से काफी प्रेरित माना जाता है और यह देखिए इस्टील के चार पायों पर पूरा पूल टिका हुआ है और यहां से पूरे एंदबाव सहर का नजारा काफी खुश्चुर दिखता है यहां से स कि और यह जादा विदा नजर इसले नहीं आ रहे खिसकी बारिज समोचन है और कपी हम लोग भी भीट चुके हैं और पे दीरे रहर हम एक तरफ से दूसरे तरफ की तरफ जा रहे हैं तो आज ही हम आप नीची की तरफ आपको लेकि के चलते हैं। और चलाइए मापको नीची से तरफ पूरा वीडियो दिखाते हैं उपर जैसा कि आप लोगों ने देखिया कि हमने आज पूरा अलाइव धरिज घूमी रहे हैं। मज़ा मोग भूहा जाने वाले हैं और हमने बहुत अच्छे से इन्जवाबे किया दोस्तों के साथ और कपी बहुत मज़ा थी और एक बरकार से खाये तो बारिश ने मज़ा किरकरा जरूर कर दिया गूम्ने का क्योंकि हम पूरी तरीके देदे को भीग भी चुके हैं लेकिन अबकुल मिलाकर ठीक है जैसा भी है गोमने आया थे पैसे खर्च किया थे तो गोमने खुब इंजाए क्या और मज़ा है फुट और ये रिवर फ्रेंट का नजारा है जहां पर बैटने के लिए ब्यूस्था है अब बारिस हो रहे है इसलिए यहां पर काफी लोग नजल नहीं आ रहे हैं लेकिन देखते हैं अगे चलते क्या होता है हमने साबर मती रिवर फ्रेंट पूरा गोम लिया है और काफी मज़ा है और अभी तो मुस्लम काफी अच्छा हो गया और बारिस भी रूग गई है और अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा और यह बोल रहे है कि इस बार मैंने गल्ती कर दी यार वारिस में घूमने आने को लेकर पर कोई नहीं आर अंच बला तो सब बला और बहुत मज़ा है यहां पर गोम के अगर आप लोग को यार वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरू करते हैं आप बहुत मेंने लगी यार कैसम से पुरा भीग गए आप यार लेकिन फिर भी हम ने पुरा वीडियो सुट किया जो हमसे पॉसबल हो चुका फोन भी बीग गया लेकिन फिर भी वीडियो सुट करते रहे हम और काफी इंज़ाइक या मस्ती करने के लिए क्योंकि साम के लिए इसका नजारा बहुत खुशुरत हो जाता है और इसलिए अभी साम के समय जागा भीड़ भी रहती है पर रात में यहां का द्रीस बहुत अच्छा है तलकिन हमें एक और जगा भी गूमने जाना है इसलिए हम वापस लोट रहे हैं और कु अगर आथि को बरे चुपह